जय हिंद बच्चों, स्वागत है अपने इस यूट्यूब चैनल में। बच्चों, आज के इस वीडियो में एक बार फिर से हम कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए शिक्षा शास्त्र यानी एजुकेशन का पेपर लेकर आए हैं। ये बच्चों एन सी रहेगा और सभी बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग 2024 में किस प्रकार से पेपर आएगा। तो इसी प्रकार से आएगा बच्चों, पूर्णांक जो रहेगा सौ नंबर का, समय तीन घंटे आपको मिलेंगे। कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए शिक्षा शास्त्र। सबसे पहले हम लोग वैकल्पिक प्रश्नों को जो है दोस्तों देखेंगे। नोट में क्या रहेगा? नोट में रहेगा बच्चों सभी प्रश्न अनिवार्य रहेंगे। सबसे पहले हम लोग वैकल्पिक प्रश्नों को जो है देखेंगे। पहला वैकल्पिक प्रश्न आपके सामने है, कोठारी आयोग का गठन हुआ था। कोठारी आयोग का जो है दोस्तों गठन कब हुआ था? तो बच्चों उन्नीस सौ ईस्वी में हुआ था। जो कोठारी आयोग का गठन हुआ था, शिक्षा संबंधित है, कोठारी आयोग का गठन उन्नीस सौ ईस्वी में हुआ था। गैरेट के अनुसार शिक्षा प्रेरणा के कितने प्रकार होते हैं? गैरेट के अनुसार शिक्षा शास्त्री है, गैरेट के अनुसार शिक्षा प्रेरणा के कितने प्रकार होते हैं? पाँच, आठ, छः, तीन। सही जवाब बच्चों जो है खा हो जाएगा, यहाँ पर तीन हो जाएगा। भारत में पर्यावरण विभाग की स्थापना कब की गई? भारत में पर्यावरण विभाग की स्थापना कब की गई? आपको बच्चों बताना है। तो एक नवंबर उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी को सही जवाब खा हो जाएगा। भारत में पर्यावरण विभाग की जो स्थापना की गई थी एक नवंबर उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी की जो है की गई थी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। भारत में जनगणना कितने सालों बाद की जाती है? भारत में जो है जनगणना जो है कितने वर्षों बाद होती है? तो दस वर्षों बाद जो है होती है बच्चों। दस वर्षों बाद भारत में जनगणना जो है दस वर्षों बाद होती है। ये किसकी देन है? किसने जो है दस वर्ष किया जनगणना? तो बच्चों लॉर्ड रिपन की देन है। लॉर्ड रिपन, लॉर्ड रिपन की देन है। जो जो भारत में जनगणना दस वर्षों बाद होती है ये लॉर्ड रिपन की देन है। जब जब लॉर्ड रिपन भारत में गवर्नर जनरल बन के आया था तभी जो है उसने दस वर्ष किया था। वैदिक काल में विद्यार्थी कहाँ शिक्षा प्राप्त करते थे? तो बच्चों बहुत सरला है, वैदिक काल में विद्यार्थी जो है गुरुकुल में शिक्षा प्राप्त करते थे, यानी जो है गुरु के समीप रहकर जो है शिक्षा अध्ययन करते थे। उसके बाद निश्चित उत्तरीय प्रश्न रहेगा, एक एक नंबर का रहता है निश्चित उत्तरीय प्रश्न। राष्ट्रीय ओपन स्कूल की स्थापना जो है कब हुई थी? तो बच्चों नवंबर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, उन्नीस सौ उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, नवंबर उन्नीस सौ नवंबर नवंबर उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में राष्ट्रीय ओपन स्कूल की जो है स्थापना हुई थी। समाज शिक्षा के दो साधन लिखिए, तो समाचार पत्र एवं प्रेस। समाचार पत्र एवं प्रेस, ये जो है क्या है बच्चों, समाज शिक्षा के दो साधन है, एक भाई प्रेस है और एक क्या है समाचार पत्र है। एक समाचार समाचार पत्र। ठीक है भैया, ये जो है समाज शिक्षा के दो साधन होते हैं। मकतब का अर्थ क्या होता है? मकतब माने होता है बच्चों मदरसा होता है। एक प्रकार से ये भी विद्यालय है जहाँ एक से लेकर जो है पाँच तक बच्चे प्राइमरी तक, यानी पाँच तक जो है कक्षा पाँच तक जो है बच्चे इसमें पढ़ते हैं। मकतब क्या है? एक अरबी भाषा का शब्द है, एक प्रकार से बच्चों मदरसा, <clears throat> ठीक है, जहाँ मुस्लिम के बच्चे पढ़ते हैं। दूरगामी शिक्षा से क्या आशय है? दूरगामी शिक्षा से जो है क्या आशय है? आइए इस, इसका उत्तर हम लोग देख लेते हैं, थोड़ा लंबा है। दूरगामी शिक्षा से क्या आशय है? दूरगामी शिक्षा से क्या आशय है? प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर हम लोग देख लेंगे। देखो, दूरगामी शिक्षा वह शिक्षा है जिसके अंतर्गत देश के किसी भी भाग में रहने वाले और किसी भी प्रकार किसी भी प्रकार की शिक्षा प्राप्त करने के इच्छुक शिक्षार्थियों को शिक्षा ग्रहण करने का जो है उपयुक्त अवसर प्राप्त हो जाता है। दूरगामी शिक्षा वह शिक्षा है जिसके अंतर्गत देश के किसी भी भाग में रहने वाले और किसी भी प्रकार की शिक्षा प्राप्त करने के इच्छुक शिक्षार्थियों को शिक्षा ग्रहण करने का जो है उपयुक्त अवसर प्राप्त हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला नंबर देखें, प्रश्नोत्तर नंबर छह देखेंगे हम लोग। व्यक्तित्व की परिभाषा दीजिए। व्यक्तित्व की परिभाषा दीजिए। आइए बच्चों इसका उत्तर हम लोग देखते हैं। देखो, व्यक्तित्व एक संरचना है। व्यक्तित्व एक संरचना है जो आपस में जुड़े व्यवहार, दिमागी दिमागी और भावनात्मक पैटर्न को इकट्ठा करता है, जिसे जिंदगी और पर्यावरण कारक बदलते हैं। जिसे जिंदगी और पर्यावरण कारक जो है क्या करते हैं दोस्तों, बदलते हैं। चलिए उसके बाद में अतिलघुत्तरीय प्रश्न जो चार नंबर का रहेगा, व्यक्तित्व की रुचियों का विकास किस प्रकार होता है? मध्यकालीन भारतीय शिक्षा के प्रमुख दोष बताइए। सुनामी क्या है और परिपक्वता से आप क्या क्या आशा है? सब चार चार नंबर के हैं। उसके बाद बच्चों मानसिक स्वास्थ्य का महत्व लिखिए। शिक्षा के प्रसार से क्या आशय है? लघुत्तरीय प्रश्न जो रहेगा वो छः छः अंकों का रहेगा। पर्यावरण शिक्षा की आवश्यकता क्यों है? तो बच्चों पर्यावरण बहुत ज़रूरी है। पर्यावरण शिक्षा हमको बहुत ज़रूरी है। ये सब आप बहुत सरल क्वेश्चन है, आप अपने मन से लिख सकते हैं। स्त्री शिक्षा की समस्याएं बताइए। स्त्री शिक्षा की समस्याएं बताइए। और शिक्षा से आप क्या समझते हैं, सब हम पढ़ाए हैं, आप प्ले लिस्ट पे पा सकते हैं। नवोदय विद्यालय की संकल्पना क्या है? ब्रिटिशकालीन भारत में शिक्षा के मुख्य दोषों का उल्लेख कीजिए। सीखने की में प्रेरणा का महत्व क्या है? उसके बाद दीर्घोत्तरीय प्रश्न जो रहेगा दस दस अंकों का रहेगा। महात्मा गांधी के शैक्षिक विचारों का वर्णन कीजिए अथवा वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य बताइए। अथवा करके रहेगा, दो में से एक करना, चाहे इसको कीजिए और चाहे इसको कीजिए। सीखने से आप क्या समझते हैं, इसकी जो है विशेषताएं लिखिए, अथवा जल प्रदूषण से आप क्या समझते हैं। देखो बच्चों बहुत सरल है, सब दस दस नंबर आपको मिल जाएगा। जल प्रदूषण आप देख ही रहे बच्चों, जल कितना प्रदूषित हो रहा है, नदियाँ के जल कैसे प्रदूषित हो रहा है, जो गंदे गंदे नाले हैं उनका पानी जो है जा रहा है नदियों में, तो इससे जल दूषित हो जा रहा है।
तो आप अपने मन से इसको बच्चों जो है लिख सकते हैं। मानसिक अस्वस्थता के क्या कारण है अथवा आपदाओं के प्रकारों का विवेचना कीजिए। देखो ये भी सरल है, दस अंक आपको मिल जाएंगे। तमाम प्रकार की आपदाएं होती है, जैसे कुछ प्राकृतिक आपदाएं होती हैं, कुछ मानव जनित आपदाएं होती हैं। जैसे प्राकृतिक आपदाएं जैसे ज्वालामुखी हो गया, उसके बाद चक्रवात हो गया, भूकंप हो गया, ये सब ज्वाला सब प्राकृतिक आपदाएं हैं। ठीक है भैया, सूखा हो गया, और मानव जनित आपदाएं भी होती है। तो ये सब बहुत कठिन नहीं क्वेश्चन है, सब आप अपने मन से भी जो है लिख सकते हैं। दस दस अंक आपको जो है दोस्तों मिल जाएगा।